पिछले कुछ वर्षों में आंध्र प्रदेश जब भी चर्चा में रहा है तो अधिकांश बार जो विषय था वो उसकी राजधानी को लेकर था। इस बार भी मामला कुछ ऐसा ही है। हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने राज्य की राजधानी को लेकर, नई राजधानी को लेकर एक विवादित बयान दिया है और इस पूरे बयान के बाद ये जो पूरा विषय है आंध्र प्रदेश की राजधानी को लेकर एक बार फिर से खबरों में आ गया है, चर्चा में आ गया है, जिसके कारण इस पूरे विषय को विस्तार से समझ लेना बहुत जरूरी हो जाता है। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं वीडियो की रूपरेखा की, यानी उन बिंदुओं की जिनके जरिए हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज यानी खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम जो नया प्रस्ताव आया है उस नए प्रस्ताव पर बात करेंगे। तीन राजधानियों की क्या पृष्ठभूमि रही है, क्या बैकग्राउंड रहा है, उस पुराने प्रस्ताव को भी समझेंगे। इसके अलावा क्या ये पूरी अवधारणा नई अवधारणा है, ये तीन राजधानियों की, तीन कैपिटल्स की जो बात की जाती है, क्या ये कोई नया कॉन्सेप्ट है या फिर इससे पहले भी इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट जो है भारत में लागू रहा है, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा इन तीन राजधानियों के साथ समस्या क्या हो सकती है और अंत में निष्कर्ष पर बात करेंगे, एक प्रश्न को भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ये जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से जुड़ता है और आप इसे भारतीय राज्य व्यवस्था और संघवाद जैसे यानी फेडरलिज्म जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं कि ये नया प्रस्ताव क्या आया है, आंध्र प्रदेश की राजधानी को लेकर नया प्रस्ताव क्या पेश किया गया है। तो आपको याद होगा कि हाल ही में दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय राजनयिक गठबंधन यानी इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक अलायंस की एक मीटिंग आयोजित की जा रही है। इसका आयोजन नई दिल्ली में हो रहा है और इस आयोजन में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी भी हिस्सा ले रहे हैं और इसी हिस्से के तौर पर उन्होंने इस बैठक को संबोधित करते हुए वहां पर जो निवेशक मौजूद थे, जो इन्वेस्टर्स मौजूद थे, उन सभी इन्वेस्टर्स को visakhapatnam में आमंत्रित किया है। उन्होंने इन्वेस्टर्स से कहा कि जो भी निवेशक हैं, जो राज्य में निवेश करना चाहते हैं, उन सभी लोगों को राज्य की नई राजधानी visakhapatnam में आना चाहिए। तो इस तरह से उन्होंने visakhapatnam को नई राजधानी बनाने की घोषणा की है। इसके अलावा उन्होंने अपने संबोधन में यह भी कहा कि राज्य का जो प्रशासन है, जो मैकेनिज्म है, जो पूरा तंत्र है, वो भी जल्द ही visakhapatnam में शिफ्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने निवेशकों से यह भी वादा किया कि जल्द ही राज्य की सरकार द्वारा visakhapatnam में एक ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का भी आयोजन किया जाएगा।
वैश्विक निवेश शिखर सम्मेलन का भी आयोजन किया जाएगा, जहां पर निवेशकों को आमंत्रित किया जाएगा। विदेशी निवेशक होंगे, भारतीय निवेशक होंगे और उन सभी निवेशकों से राज्य में, आंध्र प्रदेश में निवेश करने के लिए वादे किए जाएंगे, समझौते किए जाएंगे। तो जाहिर तौर पर उनके इस बयान से हम देख सकते हैं कि उन्होंने राज्य में visakhapatnam को एक नई राजधानी बनाने की घोषणा की है, इस संबंध में प्रस्ताव को पेश किया है और उन्होंने कहा है कि जल्द ही ये नई राजधानी बन भी जाएगी। लेकिन ये बयान विशेष कहां से हो जाता है, महत्वपूर्ण कहां से हो जाता है? तो मुख्यमंत्री के बयान से स्पष्ट तौर पर हम ये समझ सकते हैं कि वो अपनी जो तीन राजधानियों का प्रस्ताव था, उस अपने तीन राजधानियों के प्रस्ताव को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनके पुराने प्रस्ताव में भी visakhapatnam को एक राजधानी के तौर पर पेश करने की बात की गई थी। हालांकि उनके बयान से अभी ये स्पष्ट नहीं है कि वो तीन राजधानियों वाली धारणा के साथ आगे बढ़ेंगे या फिर केवल visakhapatnam को ही आंध्र प्रदेश की राजधानी बनाया जाएगा। जल्द ही संबंध में सरकार कुछ निर्णय जरूर ले सकती है, आंध्र प्रदेश की सरकार। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि तीन राजधानियों की पृष्ठभूमि क्या रही है, कब से आंध्र प्रदेश में तीन कैपिटल्स बनाने की बात शुरू होती है। तो इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2014 में, जब एक लंबे संघर्ष के बाद, एक लंबी क्रांति के बाद आंध्र प्रदेश का विभाजन होता है। आंध्र प्रदेश को दो हिस्सों में विभाजित कर दिया जाता है। पहला हिस्सा खुद आंध्र प्रदेश था और दूसरा हिस्सा था तेलंगाना। अब जब दो नए राज्यों का विभाजन हो जाता है, दो नए राज्य बन जाते हैं, तो इसकी वजह से दोनों राज्यों को नई राजधानियां भी चाहिए, क्योंकि पुराने वाले आंध्र प्रदेश की जो राजधानी थी हैदराबाद, वो अब तेलंगाना के पास चली जाती है। तो ऐसे में नए वाले आंध्र प्रदेश को एक नई राजधानी की जरूरत पड़ती है। इसी को ध्यान में रखते हुए साल 2015 में तो नए वाले आंध्र प्रदेश के जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे एन चंद्रबाबू नायडू, वो घोषणा करते हैं कि राज्य सरकार द्वारा जल्द ही अमरावती को नई राजधानी के तौर पर विकसित किया जाएगा। और इसी परियोजना को आगे बढ़ाते हुए राज्य सरकार द्वारा अमरावती के किसानों से तैंतीस हजार एकड़ भूमि को अधिग्रहित भी कर लिया जाता है, किसानों से खरीद लिया जाता है और किसान दे भी देते हैं, क्योंकि वहां पर राजधानी बनने वाली थी, डेवलपमेंट आने वाला था, तो जाहिर तौर पर किसानों के लिए भी वो स्थिति बहुत ज्यादा लाभदायक थी। तो किसानों ने अपनी जमीन की सरकार को दे दी। इसके अलावा जब आंध्र प्रदेश की सरकार द्वारा यह घोषणा की गई कि अमरावती को राज्य सरकार द्वारा नई राजधानी बनाया जाएगा, तो जो निवेशक थे उन निवेशकों ने भी आंध्र प्रदेश की नई राजधानी यानी अमरावती में बहुत ज्यादा निवेश करना शुरू कर दिया। लेकिन इसी बीच बहुत लंबे समय तक निवेश होता रहा, लेकिन इसी बीच साल 2019 में आंध्र प्रदेश में नई सरकार आती है। अब नई सरकार के मुख्यमंत्री पूर्ववर्ती सरकार यानी इससे जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी उसके प्रस्ताव को समाप्त कर देते हैं। उसका जो प्रपोजल था अमरावती को नई राजधानी बनाने का, इस प्रस्ताव को समाप्त कर दिया जाता है और तीन राजधानियों का एक नया प्रस्ताव पेश होता है।
इन तीन राजधानियों में सबसे पहले नंबर पर थी अमरावती, जिसे वहां की विधायी राजधानी बनाने की बात की गई, यानी जहां पर विधानसभा मौजूद होगी। इसके बाद दूसरे नंबर पर थी visakhapatnam, जिसे प्रशासनिक राजधानी बनाने की बात की गई, जो एग्जीक्यूटिव राजधानी थी वो ये थी। इसके अलावा तीसरे नंबर पर थी कुरनूल, जिसे न्यायिक राजधानी यानी जुडिशियल कैपिटल बनाने की बात की गई। इसके बाद साल 2020 में चंद्रबाबू नायडू की सरकार आंध्र प्रदेश विधानसभा में इस पूरे विषय को लेकर, तीन राजधानियों को लेकर एक प्रस्ताव पेश करती है और प्रस्ताव को पारित भी कर दिया जाता है। इस तरह से इस पारित होने की वजह से, कानून बनने की वजह से चंद्रबाबू नायडू के प्रस्ताव पर सरकार की मोहर लग जाती है। लेकिन जैसे ही ये कानून विधानसभा से पारित होता है, इसके बाद राज्य के जो किसान थे, खासतौर पर जो अमरावती क्षेत्र के किसान थे, जिन्होंने पहले की सरकार को अपनी जमीन अधिग्रहित करने दी थी, वो सभी किसान विरोध करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उन्होंने अमरावती के विकास को, के लिए अपनी जमीन दी थी और उन्हें लगा था इसकी वजह से उन्हें फायदा होगा। लेकिन अब राज्य की सरकार राजधानी को शिफ्ट करने जा रही थी, तो जाहिर तौर पर उन्हें नुकसान होने वाला था। तो इस तरह से वो संगठित होते हैं और विरोध करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद ये पूरा मामला पहुंचता है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के पास, हाई कोर्ट के पास, और आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय सरकार के खिलाफ निर्णय देता है। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का कहना था, हाई कोर्ट का कहना था कि सरकार के पास तीन राजधानियां बनाने की विधायी शक्ति मौजूद नहीं है, लेजिस्लेटिव पावर्स मौजूद नहीं है। ऐसे में सरकार को इस संबंध में कोई विशेष कदम नहीं उठाना चाहिए, सरकार को तीन राजधानियां नहीं बनाई जानी चाहिए, केवल अमरावती को विकसित करना चाहिए। और इस संबंध में पुरानी सरकार ने किसानों से जो वादे किए थे, किसानों के पुनर्वास के जो वादे किए गए थे, उन वादों को पूरा किया जाना चाहिए। आंध्र प्रदेश की नई सरकार इन वादों को पूरा करने में लग जाती है, लेकिन इसी बीच सरकार हाईकोर्ट की जो डिसीजन था, हाईकोर्ट का जो निर्णय था, उस निर्णय को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जाती है, सर्वोच्च न्यायालय के सामने चुनौती दी जाती है। और सर्वोच्च न्यायालय स्पष्ट तौर पर आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के निर्णय पर पूरी तरह से रोक लगा देता है, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि हाईकोर्ट के पास इस तरह की शक्तियां मौजूद नहीं हैं कि हाईकोर्ट किसी सरकार के काम में दखल दे। हाईकोर्ट के पास न तो आर्किटेक्चर की कोई शक्तियां मौजूद हैं, हाईकोर्ट के पास टाउन प्लानिंग की कोई शक्तियां मौजूद नहीं है, तो जाहिर तौर पर हाईकोर्ट अपनी शक्तियों का अतिक्रमण करने की कोशिश कर रहा था। और इसी को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के निर्णय पर रोक लगा दी। लेकिन इसी बीच इस पूरे निर्णय, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने से पहले ही आंध्र प्रदेश की सरकार द्वारा साल 2021 में अपने 2020 वाले कानून को वापस ले लिया जाता है। यानी जिस कानून के जरिए तीन राजधानियां बनाने की बात की गई थी, उस कानून को अब चंद्रबाबू नायडू की सरकार द्वारा वापस ले लिया जाता है। और उनका कहना था कि अब सरकार एक नया कानून लेकर आएगी जिसमें इस पूरे मसले को बेहतर ढंग से हल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इसके बावजूद भी आंध्र प्रदेश की सरकार द्वारा अप्रत्यक्ष तौर पर इनडायरेक्टली तीन राजधानियों के प्रस्ताव पर जोर दिया जाता रहा। तो ये तो इस पूरे मामले की पृष्ठभूमि हुई। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ एक सवाल ये उठता है कि क्या ये जो तीन राजधानियां बनाने की बात हो रही है कि क्या ये भारत में पहली नई अवधारणा है? तो स्पष्ट तौर पर भारत में ये कोई नई अवधारणा नहीं है। भारत में ऐसे कई राज्य मौजूद हैं जहां पर जिनकी न्यायिक राजधानी अलग है, जिनकी जो जुडिशियल कैपिटल है वो अलग है। और इसका सबसे प्रमुख उदाहरण है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, लेकिन उत्तर प्रदेश का जो उच्च न्यायालय है, जो हाईकोर्ट है, वो प्रयागराज में मौजूद है। तो जाहिर तौर पर उत्तर प्रदेश की जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव कैपिटल है वो लखनऊ है और वहां की जो जुडिशियल कैपिटल है वो प्रयागराज है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर पहले से ही, प्रयागराज में पहले से ही एक हाईकोर्ट मौजूद था जिसे लखनऊ में शिफ्ट नहीं किया गया। तो ऐतिहासिक कारणों से ऐसा नहीं किया गया। इसके अलावा मध्य प्रदेश भी इसका एक प्रमुख उदाहरण है जिसकी कैपिटल है भोपाल, लेकिन जिसकी जुडिशियल कैपिटल जो है वो जबलपुर है, यानी उसका जो उच्च न्यायालय है, जो हाईकोर्ट है, वो जबलपुर में मौजूद है। तो जाहिर तौर पर भारत में हमें ऐसे कई उदाहरण देखने को मिलते हैं। लेकिन जो सबसे विशेष बात है, जो सबसे नई बात है, वो ये है कि भारत में ऐसा कोई भी उदाहरण नहीं है, ऐसा कोई भी राज्य नहीं है जहां पर विध कार्यपालिका और विधायी राजधानी अलग-अलग हों, यानी जहां पर लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव कैपिटल्स को अलग-अलग कर दिया जाए। लेकिन आंध्र प्रदेश में यही करने की कोशिश हो रही है। इससे चैलेंज क्या पैदा होगा, क्या-क्या चुनौतियां आ सकती हैं, इन तीन राजधानियां बनाने से क्या चैलेंज देखने को मिल सकते हैं, उन चैलेंजेस की बात करें तो हमने सबसे पहले बात की कि जो अलग-अलग कार्यपालिका और विधायी राजधानी बनाने की बात हो रही है, ये जो चुनौती है ये बहुत बड़ी साबित हो सकती है, क्योंकि हमें कई बार देखने को मिलता है कि विधायिका और कार्यपालिका को एक साथ काम करना पड़ता है। इनका जो काम है वो आपस में बहुत स्तरों पर, बहुत सारे लेवल्स पर जुड़ा हुआ होता है। उदाहरण के लिए जब विधानसभा सत्र आयोजित होते हैं, जब सेशंस आयोजित किए जाते हैं विधानसभा के, तो इस पूरे प्रोसेस के दौरान कई अधिकारियों की उपस्थिति जो है अनिवार्य होती है, क्योंकि जो मंत्रीज होते हैं, जो एमएलएज होते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज होते हैं, वो सभी अधिकारियों की सहायता चाहते हैं। इसके अलावा सेशन को सही ढंग से चलाने के लिए भी अधिकारियों की जरूरत होती है। ऐसे में अगर इन दोनों राजधानियों को अलग-अलग कर दिया जाएगा तो दोनों की कार्यप्रणाली पर बहुत बड़ा चैलेंज मौजूद हो सकता है। तो जाहिर तौर पर ऐसे में जो दोनों राजधानियां हैं, जो सरकार के दोनों अंग हैं, जो कार्यपालिका है और जो विधायिका है, इन दोनों के बीच कोऑर्डिनेशन स्थापित करना, इन दोनों के बीच समन्वय बनाना बहुत बड़ी चुनौती साबित हो सकती है। इसके अलावा एक बड़ा चैलेंज ये भी होगा कि इसकी वजह से जो पूरा सिस्टम है वो और ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा और आम लोगों के लिए वो और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। उदाहरण के लिए किसी व्यक्ति को कार्यपालिका और विधायिका दोनों से ही काम है तो पहले उसे एक कैपिटल में जाना पड़ेगा, एक राजधानी में जाना पड़ेगा, उसके बाद उसे दूसरी राजधानी में जाना पड़ेगा और दोनों के बीच जो रास्ता है वो बहुत ज्यादा लंबा है। तो जाहिर तौर पर ये जो आम आदमियों के लिए जो कॉमन मैन है आंध्र प्रदेश का, उसके लिए चैलेंज बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। इसके अलावा एक बड़ा चैलेंज निवेशकों को लेकर भी है, इन्वेस्टर्स को लेकर भी है, क्योंकि आंध्र प्रदेश में पिछले कुछ समय से खासतौर पर साल 2014-15 के बाद से राजधानी को लेकर कोई स्पष्टता देखने को नहीं मिल रही है, कैपिटल हमेशा बदलती जा रही है। तो ऐसे में निवेशकों के सामने, निवेशकों के लिए कॉन्फिडेंस बनाए रखना बहुत ज्यादा मुश्किल हो रहा है। निवेशक चाहते हैं कि वो अमरावती में निवेश करें, लेकिन कैपिटल अब visakhapatnam को बनाया जा रहा है। अब वो visakhapatnam में निवेश करेंगे तो जाहिर तौर पर अगर भविष्य में किसी और क्षेत्र को राजधानी बना दिया जाता है तो उनके लिए एक बड़ा चैलेंज साबित हो सकता है। तो ऐसे में निवेशकों का भरोसा जीतना आंध्र प्रदेश की सरकार के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती होगी। ये तो समस्याओं की बात हुई, अब अंत में निष्कर्ष की बात कर लेते हैं। तो निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि जाहिर तौर पर तीन राजधानियां बनाने का जो प्रस्ताव है वो मुख्य तौर पर राज्य में डिसेंट्रलाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए लाया गया है, विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देने के लिए लाया गया है। लेकिन जाहिर तौर पर इसमें कुछ ना कुछ राजनीति, कुछ ना कुछ पॉलिटिक्स जरूर मौजूद है। ऐसे में आंध्र प्रदेश की सरकार को चाहिए कि पॉलिटिक्स को अलग रखा जाए, दरकिनार किया जाए और इस संबंध में बेहतर उपायों पर, जो सबसे बेहतर उपाय हो सकते हैं, उन उपायों पर जोर दिया जाए। उदाहरण के लिए अगर सरकार विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन को ही बढ़ावा देना चाहती है तो सरकार तीन राजधानियों के बजाय जो स्थानीय सरकार है, जो लोकल गवर्नमेंट है, जैसे पंचायत हो गई, इसके अलावा म्युनिसिपैलिटीज हो गई, इन लोकल गवर्नमेंट्स को और ज्यादा सशक्त बनाने पर जोर दिया जाए और इसके माध्यम से अंततः हम डिसेंट्रलाइजेशन को बढ़ावा दे सकेंगे। तो ये भी एक उपाय हो सकता है। इसके अलावा इसका एक पहलू ये भी है कि सरकार में, सरकार द्वारा जो निर्णय लेने में देरी की जा रही है, जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस बहुत स्लो हो रहा है आंध्र प्रदेश में, उसकी वजह से निवेशकों को हतोत्साहित किया जा रहा है। निवेशक जो हैं उनका कॉन्फिडेंस कम हो रहा है। ऐसे में सरकार के लिए जरूरी है कि सरकार जल्द ही कोई लॉन्ग टर्म उपाय लेकर आए, लॉन्ग टर्म सोल्यूशन लेकर आए कि आंध्र प्रदेश की राजधानी आखिर होगी क्या, और जिस भी विषय पर, जिस भी राजधानी को लॉक किया जाए, तय किया जाए, उसको लंबे समय तक बरकरार रखा जाए, ताकि निवेशकों के, इन्वेस्टर्स के कॉन्फिडेंस को भी बरकरार रखा जा सके। तो ये तो हुई आज के विषय की बात। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो मेंस का है। आज का हमारा प्रश्न है कि एक से अधिक राजधानियों की अवधारणा पर चर्चा कीजिए, स्पष्ट कीजिए कि ये देश या राज्य में शासन को किस तरह से, किस प्रकार प्रभावित करती है।
इसके अलावा उपयुक्त उदाहरण देकर आपको इस बात की पुष्टि भी करनी है, इस बात को सिद्ध भी करना है। तो जाहिर तौर पर आपको एक से अधिक राजधानियों की अवधारणा पर बात करनी है और उस अवधारणा की वजह से हमें प्रशासन के सामने किस तरह की चुनौतियां देखने को मिलती हैं, उन चैलेंजेस पर भी प्रकाश डालना है। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आंध्र प्रदेश का विभाजन किस साल हुआ था, तेलंगाना का निर्माण किस वर्ष हुआ था। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के जरिए जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।